Assalam Alaikum फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Special Tailor House। आज एपिसोड फोर में हम आपको फ्यूजिंग करनी सिखाएंगे, जिसको कुछ लोग खर्चा भी बोलते हैं। सबसे पहले आपने कफ ले लेने हैं नौ इंच के। अगर कोई आदमी सेहतमंद है तो आपने सवा नौ इंच या डेढ़ साढ़े नौ इंच के, नहीं तो आम आदमी के नौ इंच के कफ बहुत होते हैं। नौ नौ इंच के हमने दो कफ काट लेने हैं, जिसकी चमक वाली साइड नीचे रखनी है। फ्यूजिंग इस तरह की होगी कि आपको सीखने में मुश्किल नहीं होगी। डेढ़ इंच का फासला रखना है आपने, एक बड़ा पीस ले लेना है। अक्सर आपको शार्ट पीस में भी फ्यूजिंग करनी अनकरीब ही सिखाएंगे, मगर अक्सर काफ़ी पीस बच जाता है कपड़े का। आपने बड़े पीस पे दो कफ रख लेने हैं, जिसमें डेढ़ इंच का आपने रख लेना दबाव, मसलन के सेंटर में डेढ़ इंच का वाया रख लेना है आपने। अब आपने नीचे से आधी इंच का दबाव लेके काट लेना है और साइड से भी आधी इंच का दबाव लेके काट लेना है। अब हम इसको आपने ना जब भी सही फ्यूजिंग जिसको कहते हैं ना करनी हो, अगर आपका पीस नहीं बैठ रहा तो आपने थोड़ी सी माया लेके ना डब्बी में बना लेनी है। माया के साथ आपका बहुत अच्छे तरीके से कपड़ा बैठ जाता है। ये देखें, इसको मिक्स कर लें अच्छी तरह। और अब हम यहाँ पे लगा रहे हैं इसको। इसको अब हम यहाँ पे फोल्ड करेंगे और ये देखना कितने अच्छे तरीके से बैठता है ये कपड़ा। ये देखें, जहाँ जहाँ एक दफ़ा इस्त्री लगी जा रही है वहाँ वहाँ पे बैठ जाता है। पानी से भी बैठ जाता है, बस पानी में ये है कि थोड़ी सी उलझन होती है, पानी से जल्दी नहीं बैठता। माया लगा के सिर्फ एक दफ़ा इस्त्री लगाओ तो कपड़ा बहुत ही आसान आसान तरीके से बैठ जाता है, बहुत ही ईजी बैठ जाता है। जिस तरह हमने पहले पार्ट में आपको पोंचे बनाने सिखाए थे, उस तरह ही समझ लो कि एक ही तरीके के साथ ये सारी फ्यूजिंग होती है। सिर्फ कॉलर और बैन का तरीका अलहदा होता है, बकाया सारी कफ, बटन टेक, चाक पट्टी, फ्रंट पट्टी, हर चीज़ एक ही तरीके के साथ फ्यूजिंग होती है। इसको कुछ लोग अपनी ज़ुबान में, दर्जियों की ज़ुबान में Kharcha Press भी कहते हैं। ये देखें, इस तरह ही जिस तरह ये कफ बन रहे हैं, इस तरह ही फ्रंट पट्टी बनेगी, इस तरह ही बटन टेक, इस तरह ही चाक पट्टी, बस बैन अनोखे तरीके के साथ बनेगा। वो भी बहुत आसान है। इसको हम अंदर फोल्ड करते हैं, उसको हमने बाहर फोल्ड करना है बस। ये देखें, आपने जो सा ऊपर वाला दबा लिया है ना, ऊपर वाले को फोल्ड किया जो उनसे कपड़े को, जो सा भी हमने किया है उसको तकरीबन आपने बिल्कुल ढीले हाथ से रखना है, ताकि ये देखें आपका ये जो सा किनारा नज़र आ रहा है ना आपको बाहर, ये देखें ये जो सा किनारा मैं दिखा रहा हूँ, ये किनारा आपका बाहर रहना चाहिए, ताकि हम जब बुकरम के ऊपर वाले हिस्से पे सिलाई लगाएं तो नीचे हमारे कपड़े पे सिलाई भी लगनी चाहिए।
एक दफ़ा फिर देख लें, ये जो उनसे कपड़े पे मैंने उंगली लगाई है ना, इसको बिल्कुल ढीले हाथ से आपने बिठाना है। ये देखें, बिल्कुल ढीले हाथ से आप बिठाएंगे तो आपका किनारा ऑटोमेटिक ही खुद ही बाहर आ जाएगा। ये देखें, अब हम चाक पट्टी ए, बट फ्रंट पट्टी की फ्यूजिंग करने लगे हैं। ये देखें, फ्रंट पट्टी पे आपने टिक का निशान लगा लेना है और साढ़े चौदह इंच इसकी लंबाई होगी। चौड़ाई आप जितनी चाहे रख सकते हैं, सवा इंच चाहे रख सकते हैं, डेढ़ इंच चाहे रख सकते हैं, मगर इंची की आजकल चल रही है, जो सा फैशन है ना आजकल इंची का ही चल रहा है। इंची की चौड़ाई होनी चाहिए और साढ़े चौदह इंच की लंबाई होनी चाहिए फ्रंट पट्टी की। इसको अच्छी तरीके से प्रेस कर लिया। अब इसको भी जैसे कफ बनाया है उस तरह इसको भी अब फोल्ड करना है नीचे से कपड़े को। माया का हमें बस यही फ़ायदा है कि एक दफ़ा इस्त्री बस लगानी पड़ती है, बार बार नहीं लगानी पड़ती इस्त्री। एक दफ़ा माया लगा के इस्त्री लगाई हो तो आराम से कपड़ा बैठ जाता है। ये देखें, ये हमारी फ्रंट पट्टी बन बन रही है। अब हमने इसको भी जैसे कफ़ों पे आधी इंच का दबा लिया था, काटा था, इसको भी आधी इंच का दबा लेके काट लेना है। अब यहाँ पे पानी लगा के इस ये जो सा एंड पे कपड़ा हम फोल्ड करते हैं ना, इसको बहुत ढीले हाथ से आपने फोल्ड करना है। इसका आपको ये फ़ायदा होगा कि जो सा इसका किनारा हमारा बाहर रह जाएगा ना, अगर हम जब ऊपर फ्रंट पट्टी के ऊपर सिलाई लगाएंगे तो हमारा जो सा नीचे वाला कपड़ा होगा ना, उसके ऊपर जब सिलाई आएगी ना तो फिर ये सही तरीके से बंद होगी। ऊपर वाले किनारे पे जब सिलाई लगेगी ना, नीचे से कपड़ा बाहर होगा ना, तो ऑटोमेटिक उसके ऊपर आपकी सिलाई आ जाएगी। उससे आपकी सिलाई मसलन के किनारे से नीचे नहीं उतरेगी। ये देखें, अब डेढ़ इंच का आपने यहाँ पे ठोका बना लेना। डेढ़ इंच पे रख के आपने सेंटर सेंटर काटना, थोड़ा सा हाफ काटना वहाँ पे, और यहाँ पे भी हाफ ही काटना आपने, कपड़े के हाफ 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 से। ये देखें, अब यहाँ पे भी हम ठोका बनाएंगे। ये फ्रंट पट्टी का एक ठोका बन रहा है, चाक पट्टी के दो बनेंगे क्योंकि दो बाजू होते हैं और दो बाजुओं पे ही ठोके लगते हैं।
अच्छी तरह ठोके पे भी प्रेस मार लेंगे इसको, और दर्जियों की ज़ुबान में ठोका कहते हैं। ये देखें, इसका भी किनारा बाहर वाली साइड पे आ चुका है। जब हम आपको मशीन पे फ्रंट पट्टी लगाना सिखाएंगे ना, तब आपको हम इसका जो सा पीस अभी मैंने बाहर आपको दिखाया ना, जो सा इसका किनारा नीचे वाला कपड़ा जो सा बाहर है, वो उसका क्या फ़ायदा है और उसको बाहर निकालने से आपकी कितनी प्यारी सिलाई लगती है और आपके काम में कितनी सफाई आती है, इसका फ़ायदा आपको तब पता चलेगा जब मैं आपको मशीन पे फ्रंट पट्टी लगानी सिखाऊंगा। अन करीब भी वो भी आपको लगानी सिखाऊंगा। बहरहाल आप ये जो सा आपको काम सिखा रहा हूँ ना, आप इस पे ज़्यादा फोकस करें। आहिस्ता आहिस्ता ही आप सारा काम सीख जाएंगे। अभी तो ये एपिसोड फोर है, तकरीबन तीस, बीस या तीस पार्ट और बनेंगे और आप इंशाल्लाह सारा काम सीख जाएंगे। जिस तरह हमने फ्रंट पट्टी बनाई है उस तरह ही हमने चाक पट्टी भी बनानी है, और बस इसका ये है कि आपने इसके दो ठोके बनाने हैं। और एक बात हमेशा याद रखना, बुकरम वाली साइड नहीं काटनी, कपड़े वाली साइड काटनी है। इसका भी डेढ़ डेढ़ इंच पे ही हमने मसलन के रख के ना, ये ये देखें, ये डेढ़ इंच है ना, अपनी उंगलियों से अंदाज़ा लगा लिया करें डेढ़ इंच का, और उस ऊपर से भी हाफ और यहाँ से भी हाफ, ये देखें हाफ हाफ काट लिया दोनों साइडों से। और अब इसको पानी लगा के और बिठा लेंगे। उधर से भी हमने हाफ और ए फिर ये हाफ, ये देखें। अब हम दोनों साइडों पे पानी लगा के और इसको बिठा लेंगे। उधर भी पानी लगा लिया और इधर भी पानी लगा के इधर वाले को बिठा बिठाते हुए इसके ऊपर इस्त्री रख के आप उधर भी पानी लगा लेना। जिस तरह मैं बना रहा हूँ उस तरह ही आप बनाएंगे तो इंशाल्लाह आप भी बहुत जल्द अपने हाथ में सफाई ले आएंगे। इसके बाद हम बटन टेक बनाएंगे। बटन टेक में हम एक भी मसलन के जिस तरह हमने फ्रंट पट्टी बनाई है उस तरह हमने जिस तरह हमने चाक पट्टी बनाई है और जिस तरह फ्रंट पट्टी बनाई है उस तरह ही बटन टेक बननी है। बस ये है कि इनके ठोके बने हैं, ये किनार किनारों से फोल्ड हुए हैं, उसने फोल्ड नहीं होना, उसने बटन टेक ने सिंपल ही रहना। अब ये देखें, एक बात हमेशा याद रखना कि हमेशा कन्नी वाली साइड, ये जो सी कन्नी आपको नज़र आ रही है ना, कपड़े का आडा और सीधा, हम अपनी ज़ुबान में आडा सीधा कहते हैं कपड़े को, इसका बहुत हिसाब होता है। अगर आप इस साइड पे मतलब कि दूसरी वाली साइड पे कन्नी से हट के साइड पे आप फ्यूजिंग कर देंगे ना, तो आपकी बबलिंग आ जाएगी फ्यूजिंग में। अगर आप कन्नी वाली साइड पे फ्यूजिंग करेंगे तो आपकी कभी भी बबलिंग नहीं आएगी। इस तरह होगा जिस तरह प्लांट की फ्यूजिंग होती है, जिसमें बबलिंग आती नहीं है। अगर आपने अक्सर गौर किया होगा, जो सी लेडीज सूट सिलाई करती हैं उनके ना बुकरम पे फ्रंट पट्टी पे हल्की हल्की बबलिंग आ जाती है, बुलबुले से टाइप आ जाता है काम। अगर आप हमेशा बिल्कुल इस तरह कन्नी वाली साइड पे आप फ्यूजिंग करेंगे ना सीधी रख के, तो आपके सूट पे कभी भी नहीं बबलिंग आएगी। मैंने आपको शुरू में बताया था कि बैन जो सा है ना, बस थोड़ा सा हट के होता है, बकाया हर चीज़ कफ, फ्रंट पट्टी, बटन टेक, चाक पट्टी, हर चीज़ आपकी एक ही तरीके के साथ होगी। और जो सा बैन है ना वो बस थोड़ा सा हट के होगा। ये देखें बैन आपको अब बताता हूँ किस तरह आपने थोड़ा सा इस तरह तो आपने हर चीज़ रख के फ्यूजिंग की है, इस बैन को भी आपने डबल रख के फ्यूजिंग कर लेना एक दूसरे के ऊपर, बिल्कुल किनारे के साथ किनारा मिला के। और अब जैसे हमने नीचे से कपड़ा फोल्ड किया है फ्रंट पट्टी का, बटन टेक का, इस तरह इसका भी हमने नीचे से कपड़ा पकड़ के ना फोल्डिंग कर लेना। ये देखें पानी लगा के माया वाला, और अब इसकी हम फोल्डिंग करेंगे। आप भी इस तरह ही घर में थोड़ा सा दस की बुकरम ले आएँ, बीस की ले आएँ और इस पर प्रैक्टिस करें। जब आपका हाथ बिल्कुल सफाई के साथ हो जाएगा तो फिर आप कमीज़ की फ्यूजिंग कर सकते हैं। यहाँ पे अब आप थोड़ा सा दबा लेके, तकरीबन तीन चार इंच का दबा लेके कपड़े का, और यहाँ से काट दें इसको। और अब इसको हम सीधी साइड पे फोल्ड करेंगे। ये देखें इसके जो उनसे बैन की कॉर्नर है ना, नुकरें, इनको आपने बिल्कुल कपड़े के साथ बिठा लेना है। ये देखें ये हमारी मुकम्मल फ्यूजिंग हो चुकी है तैयार। इसी के साथ हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें। मिलते हैं आपको अगले अगले एपिसोड में। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।